अपनी आठ सुत्री मांगों को लेकर आंदोलित उत्तर प्रदेश लेकपाल संग जिला एकाई के सदस्यों का धर्ना प्रदर्शन बुद्वार को तैसिल सदस्परिसर में जारी रहा जबकि प्रदेश सरकार ने लेकपालों के हर्ताल को असनविधानिंगोसित करते हुए 6 मा को प्रदिवम लगा दिया है और इसका पालन नहीं करने वाले कर्मियों पर एसमा लगाने के निर्देश जारी किये हैं इसके बावजूद लेकपाल संग अपनी मांगों के जित पर अड़ा है और उनका कहना है कि लेकपाल सरकार की धंकियों से डड़ने वाला नहीं है और उनका आंदोलन जारी रहेगा आपको बताते चले कि प्रदर्शन कर रहे लेकपाल वेतन उच्ची करन, वेतन विसंगती, पैंशन विसंगती, भत्तो में ब्रिधी, राजसो परिसत द्वारा प्रस्तावित, राजसो उपनिलक्षन सेवा निमामाली को कैमिनेट में पारित कराने, लैप्टॉप का बित्रन, राजसो नेशन पदवनती में संक्रण अमीन तथा भूमी अमीन का कोटा समाप्त किये जाने, तथा आधार भूत सुविधायर एवं संसाधन उपलवद कराने की मांग कर रहे थे, गोरकपो नियूस से बात करते वे लेकपाल संग के तहसिल अद्यक्ष कारी नीती से डड़ने वाली नहीं है, जब तक हम लोगों की मांगे पूरी नहीं होती, फरतास जारी रहेगा, तैसिल अद्यक्ष दिनिश कुमार पंगजी ने कहा, इंक्राज दिनावाद, इंक्राज दिनावाद, इंक्राज दिनावाद, इंक्राज दिनावाद, उंद्यक्ष दिनावाद, उंद्यक्ष दिनावाद, उंद्यक्ष दिनावाद, उंद्यक्ष दिनावाद, उंद्यक्ष दिनावाद, उंद्यक्ष दिनावाद, इंक्राज आठ सुत्री मांगों को लेकर धरनाज़त हैं जैसा कि प्रांद का निर्देश है आठ सुत्री मांगों में हमारी प्रमुख मांग जी से जनता के हम सेवा कर सकते हैं लेप टाप निस पार्टोन है जुसमें पिछली सरकार द्वारा 22 क्रोड रुपे बज़ेट निरायत किये गए हैं लेकिन प्रदेश सरकार द्वारा खरदाई नहीं उपा रही है आप सोच सकते हैं कि किस कार खरदाई नहीं उपा रही है हमारा अंदोलन पूर में लोकतान्दिक तडिके से पूर में पत्रों के दोरा पत्रम के माध्यम से उनको दिया गया है और लोकतान्दिक के दोरा पत्रम के माध्यम से उनको दिया गया है और लोकतान्दिक के दोरा पत्रम के माध्यम से उनको दिया गया है और लोकतान्दिक क समस्त कारियों का बैस्कार करते हुए समस्त लेखपाल धर्ना रथ हैं अभी तक दशीलों पर हैं साथ आई तर तशील अस्तर पर रहेगा नवतारी से संबूर लेखपाल जिले के जिलास्तर पर धर्ना देंगे कारियों का बैस्कार करते हुए धर्ना देंगे